नमस्कार साथियों, सभी लोगों का स्वागत है तहे दिल से हमारे इस चैनल Maurya Guru Academy में। साथियों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इंटरमीडिएट में आप लोगों के लिए एडमिशन कैसे ले सकते हैं। देख सकते हैं आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आया हुआ हूँ बिहार बोर्ड की तरफ से। साथियों, आपको बता दिया जाए कि बिहार बोर्ड इंटरमीडिएट में एडमिशन आप लोगों को ऑनलाइन कैसे लेना है और कैसे आवेदन करना है। दोस्तों, एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में आपको पूरा महत्वपूर्ण जानकारी देने जा रहा हूँ। साथियों, आप लोगों को बता दूँ कि जैसे कि इंटरमीडिएट में इस इस समय ऑनलाइन ही एडमिशन लिया जा रहा है, एडमिशन लिया जाएगा। तो कैसे ऑनलाइन एडमिशन आप लोगों को करना है, आज मैं इस वीडियो में आपको पूरा बताऊंगा। जितने भी मैट्रिक पास स्टूडेंट हैं, चाहे वो छात्र हों चाहे छात्राएं हों, सभी लोगों के लिए। दोस्तों, आपको बता दूं मैं कि चलिए अब आप लोगों को बता दिया जाए कि कैसे आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। साथियों, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू यूजर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब कर लेते हैं तो ऐसे न्यू से न्यू वीडियो हमारी टीम प्रोवाइड कराती रहती है, तो इससे रिलेटेड आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। देख सकते हैं बिहार बोर्ड के जिन छात्रों ने मैट्रिक की परीक्षा पास कर ली है वे सभी अब इंटर में एडमिशन ले सकते हैं और Bihar board intermediate admission जून 2020 से शुरू होने जा रहा है। आप लोगों को फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ, देख सकते हैं जून से 2020 से इसी महीने में आपका शुरू होगा आपका इंटरमीडिएट का एडमिशन। छात्र छात्रा इंटर में एडमिशन लेना चाहते हैं वे सभी ऑफिस जो ऑफिशियल बिहार पोर्टल है उसकी मदद से आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आप लोगों को बता दूं कि सभी दसवीं की कक्षा पास जो करने वाले छात्र हैं, जो दसवीं पास कक्षा छात्र हैं, एडमिशन फॉर्म को भर सकते हैं। इंटरमीडिएट एडमिशन फॉर्म भरने की पूरी जानकारी आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। साथियों, आप लोगों को इंटरमीडिएट में एडमिशन कैसे लेना है, दसवीं पास जितने भी छात्र हैं सभी लोगों के लिए जानकारी बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। जैसे कि इसी महीने में आप लोगों का एडमिशन चालू हो जाएगा तो आप लोगों के लिए ऑनलाइन ही जो बिहार का सर बिहार के सरकार है, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री जो हमारे हैं बिहार के राज्य के, वो ऑनलाइन आवेदन ही करवाएंगे। तो दोस्तों, ऑनलाइन आवेदन कैसे होगा, आप लोग कैसे कर पाएंगे, इस वीडियो में आपको पूरा बताऊँगा इंटर में एडमिशन लेने के लिए। तो साथियों, लगे रहिए, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। चलिए जान लेते हैं और ऑफिशियल पोर्टल के बारे में भी आपको बताऊंगा जिस पे आप एडमिशन करेंगे, ऑनलाइन आवेदन करेंगे एडमिशन के लिए। दोस्तों, बहुत देख सकते हैं बिहार बहुत जल्द ही इंटरमीडिएट का एडमिशन के लिए ऑफिशियल नोटिस जारी करेगा। ऐसा माना जा रहा है कि इंटर एडमिशन के लिए एडमिशन फॉर्म जून के महीने में ही जारी किया जाएगा। आपको बता दूँ मैं कि जिसके बाद सभी छात्र ऑफिशियल बिहार के पोर्टल पर, जो ऑफिशियल पोर्टल है उससे ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म भर सकते हैं। ऑनलाइन इंटर एडमिशन फॉर्म भरने के लिए यहाँ आप लोगों को डायरेक्ट लिंक शेयर किया गया है और आवेदन की प्रक्रिया पूरी बताएंगे इस वीडियो में। जैसे कि आप सभी को पता होगा, जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा, देख सकते हैं कि बिहार बोर्ड ने 26 मई 2020 को मैट्रिक का रिजल्ट घोषित किया था, ठीक है, जिसमें लगभग 80% छात्र और छात्राएं पास हुए हैं। वे अब इंटर में एडमिशन ले सकते हैं, जिसके लिए उनको ऑफिशियल पोर्टल पर सबसे पहले ऑनलाइन आवेदन करना होगा और उसके बाद बोर्ड के द्वारा दिए गए कॉलेज में जाकर इंटर में एडमिशन ले सकते हैं। अब आप लोगों को बता दूं मैं कि Bihar board inter admission जून 2020 से शुरू होने जा रहा है। जो भी देख सकते हैं, आप लोगों को अपडेट के साथ दिखाऊंगा, जो भी छात्र छात्राएं मैट्रिक परीक्षा पास में जितने भी कर चुके हैं वे सभी अब अपने पसंद से किसी भी स्ट्रीम साइंस, कॉमर्स या आर्ट्स के लिए एडमिशन फॉर्म भर सकते हैं। एक बार ध्यान से फिर से रिपीट कर रहा हूँ, सुन लीजिएगा। स्ट्रीम साइंस, कॉमर्स या आर्ट्स के लिए एडमिशन भर फॉर्म भर सकते हैं सभी छात्रों को। बिहार बोर्ड देख सकते हैं, बिहार बोर्ड ऑनलाइन संख्या के माध्यम से ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म भरना शुरू करेंगे, ठीक है ना। सभी लोगों के लिए बता दिया जाए कि आपको बता दें कि बिहार की तरफ से, बिहार बोर्ड की तरफ से इंटर एडमिशन फॉर्म केवल ऑनलाइन ही भरा जाएगा, इस बात का ध्यान रखें। इंटर जो एडमिशन होगा इंटर में, वो सभी लोगों का ऑनलाइन आवेदन ही फॉर्म भरा जाएगा। इसलिए इस वीडियो में आपको ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है, इस वीडियो में आपको पूरा जानकारी देंगे। आप लोगों को बता दिया जाए कि ऑफलाइन आवेदन फॉर्म स्वीकार नहीं किया जाएगा। छात्रों को ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म भरने के लिए तीन सौ रुपये का भुगतान आप लोगों को करना पड़ेगा। देख सकते हैं, तीन सौ रुपये का भुगतान आप लोगों को करना पड़ेगा ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने के लिए करना होगा। एडमिशन फॉर्म भुगतान की ऑनलाइन पेमेंट मोड के द्वारा की जाएगी। जैसे कि आप लोगों को बता दिया जाए कि किसके द्वारा किया जाएगा। सभी छात्र छात्राएं ऑफिशियल इंटर एडमिशन पात्रता मानदंड के अनुसार ही आवेदन भरना होगा। आपको तीन स्ट्रीम साइंस, कॉमर्स या आर्ट्स में से एक स्ट्रीम को चुनना होगा और आवेदन फॉर्म भरते वक्त कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए। इसीलिए आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा बिहार पोर्टल दस जो बारहवीं के दाखिले को रद्द कर सकती है, आप लोगों को यह ध्यान रखना होगा। आप लोगों को बता दिया जाए कि जितने भी आप लोगों की जो आवेदन फीस होगी तीन सौ रुपये होगी और ऑफिशियल पोर्टल ये देख सकते हैं, इस पर आप लोगों को इस पर क्लिक करके आप लोगों को अपना आवेदन फॉर्म भरना होगा इंटर में एडमिशन के लिए। साथ ही जितने भी मैट्रिक के स्टूडेंट हैं इस वीडियो को देख रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि आपको अगले भी रिलेटेड जो भी आगे खबर आएगी बिहार बोर्ड की तरफ से सबसे पहले हमारी टीम हमारी चैनल पर जो दोस्तों आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड कराया जाएगा। अगर आप सब्सक्राइब करके जुड़ जाते हैं तो सबसे पहले आप लोगों को वो वीडियो प्रोवाइड होगा, नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। चलिए जान लेते हैं पूरा आपको कैसे ऑनलाइन आवेदन करना है। बिहार बोर्ड इंटर एडमिशन 2020 के जून के महीने में शुरू हो जाएगा। मैट्रिक परीक्षा में पास हुए छात्र और छात्राएं इंटर में एडमिशन के लिए जो ऑफिशियल पोर्टल है उससे एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप लोगों को बता दिया जाए, देख सकते हैं आप पोर्टल से ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने के बाद ऑफिशियल बोर्ड के मेरिट लिस्ट जारी करेगा, जिसमें आपके एडमिशन के लिए कॉलेज का नाम दिया जाएगा और आप उस कॉलेज में जाकर एडमिशन ले सकते हैं। अब आप लोगों को बता दूं मैं कि सभी लोगों के लिए बहुत ही अच्छी जानकारी कि बिहार दसवीं दसवीं बोर्ड मैट्रिक परीक्षा से संबंधित विस्तृत जानकारी आप लोगों को बताने जा रहा हूं। बिहार बोर्ड दसवीं की परीक्षा सत्रह फरवरी 2020 से शुरू हुई थी। यह परीक्षा की अंतिम तिथि थी चौबीस फरवरी और बिहार बोर्ड दसवीं का रिजल्ट छब्बीस मई को घोषित किया गया था, ठीक है, जारी किया गया था। अब आप लोगों को बता दूं कि आवेदन करने से पहले यह सुझाव दिया जाता है कि सभी पात्रता की जांच करें और नीचे पात्रता की सूची दी गई है, आप लोगों को पूरा बताऊंगा। जैसे कि सभी छात्र भारत के निवासी होने चाहिए। जो उम्मीदवार अपने बिहार बोर्ड दसवीं परीक्षा पास करने के बाद आवेदन कर सकते हैं। छात्रों को किसी भी राज्य से सरकारी मान्यता देख सकते हैं प्राप्त विश्वविद्यालय से बीएसबी दसवीं पास होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। अब आप लोगों को बता दूं कि इंटर में एडमिशन के लिए आपको दस्तावेज क्या क्या लगेंगे। आपको सभी सबसे पहली मेन जानकारी ये बता देता हूँ। जो मैट्रिक का मेन चक्कर है, जो मैट्रिक का मार्कशीट है वो लगेगा, उसके बाद माइग्रेशन सर्टिफिकेट लगेगा, उसके बाद मैट्रिक का रोल नंबर लगेगा, उसके बाद रोल कोड लगेगा, आपका पूरा नाम लगेगा, मोबाइल नंबर लगेगा, ईमेल आईडी लगेगी, पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगेंगे। इतना सब लगेगा आपका इंटर में एडमिशन के लिए दोस्तों, ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। अब आप लोगों को बता देता हूँ बिहार बोर्ड इंटर एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे फॉर्म भरना है, आप लोगों को पूरा विस्तार से समझ आता हूँ, समझ लीजिएगा। जो भी बिहार बोर्ड के छात्र इंटर में एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए बोर्ड ने ऑफिशियल बिहार पोर्टल की शुरुआत की है। आप देख सकते हैं सभी छात्र स्वयं या साइबर कैफ का उपयोग करके ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। मतलब आप दुकान पे भी जाके ऑनलाइन आवेदन करवा सकते हैं या खुद भी कर सकते हैं, लेकिन ये वीडियो आपके लिए खुद के लिए है कि आप खुद करिएगा। चलिए आप लोगों को बता दूं कि नीचे आवेदन फॉर्म भरने की पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप आपको बताई जाएगी। देख सकते हैं सबसे पहले ऑफिशियल पोर्टल पे विजिट कर दीजिएगा। जो मैंने अभी पिछले ऑफिशियल पोर्टल अभी आपको दिखाया मैंने, वो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पर क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद इसके होम पेज पर आपको ऑनलाइन देख सकते हैं इंटरमीडिएट प्रवेश का लिंक दिखाई देगा, उस पर आप लोगों को क्लिक करना है। ठीक है, इंटरमीडिएट प्रवेश का लिंक आपको एक लिंक दिखाई देगा, उस पर क्लिक कर पर उसके बाद क्लिक कर दीजिएगा। उसके लिंक पर क्लिक करते ही आपके सामने एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुल जाएगा। उसके बाद खुलने के बाद आप लोगों को बता दूं कि जैसे ही रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलेगा उस रजिस्ट्रेशन फॉर्म में अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी इंटर करिएगा करिएगा। ठीक है, उसके बाद करने के बाद आपको आप मोबाइल पर भेजे गए ओटीपी नंबर की मदद से वेरीफाई करना होगा। ठीक है, अब रजिस्ट्रेशन फॉर्म में पूछे गए नाम, रोल नंबर, रोल कोड और अन्य महत्वपूर्ण विवरण भरें, भर दीजिएगा। उसके बाद भरने के बाद आप लोगों को क्या करना होगा, मांगे गए ज़रूरी जो डॉक्यूमेंट है और अपना फ़ोटो अपलोड कर दीजिएगा। फॉर्म भरे भरने जाने के बाद आपको सेव बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। वहाँ बटन दिखा होगा सेव बटन, उसके बाद उस पर क्लिक कर दीजिएगा। रजिस्ट्रेशन फॉर्म का तीन सौ रुपये का भुगतान कर दीजिएगा। सारी जानकारी भरने के बाद और सबमिट पर क्लिक कर दीजिएगा। वहाँ सबमिट बटन दिया होगा, उस पर क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद उसका एक प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा। प्रिंट आउट निकालने के बाद अब आप लोगों को कुछ नहीं करना है। आप लोगों की अब आप लोगों को इस प्रकार आप सभी बिहार बोर्ड इंटरमीडिएट में admission form online official portal के माध्यम से भर सकते हैं। हमने इस पोस्ट में आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दी है इससे जुड़ी हुई। अगर उम्मीदवार आपके लिए यह पोस्ट लाभदायक साबित होगी। और यदि आपको बता दिया जाए कि यदि आपको अभी भी बिहार बोर्ड इंटरमीडिएट में एडमिशन फॉर्म भरने में दिक्कत हो रही है तो आप सभी लोगों के लिए बता रहा हूँ, जितने भी मैट्रिक के स्टूडेंट हैं सभी लोगों के लिए, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं सवाल हमसे, आप लोगों के लिए बिल्कुल ही विस्तार से हमारी टीम जवाब देगी आपका, बिल्कुल ही आपको कोई भी प्रॉब्लम होगा सॉल्व कराएगी हमारी टीम, ठीक है। तो आप लोग आसानी से पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा कमेंट करके, और नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे बहुत जल्द आप लोगों के लिए। तो इतने के लिए जय हिंद दोस्तों। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा हर ग्रुप में, अपने मेंबर ग्रुप हर जगह, ठीक है। आएंगे नेक्स्ट वीडियो लेके।